What's up everyone, myself is manga recap and आज की इस वाले वीडियो से मैं एक बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग सा anime series the strongest tank labyrinth raids नाम का anime को एक्सप्लेन करने वाला हूँ। I hope आप लोगों को ये anime सीरीज का एक्सप्लेनेशन पसंद आएगा। तो चलिए बिना किसी देर के शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो ये स्टोरी स्टार्ट होता है एक ऐसे लैबिरिंथ पे जहाँ पे एक एडवेंचर ग्रुप बहुत बड़ा गोलेम मॉन्स्टर से फाइट कर रहा था। इस एडवेंचर ग्रुप में एक मेज, एक फाइटर, एक हीलर एंड एक स्ट्रॉन्ग टैंक था। अब ये जो टैंक है यही है हमारे इस anime का मेन कैरेक्टर। अब हमारे मेन कैरेक्टर का नाम था रूट। अब यहाँ पे इस गोलेम से फाइट करने के लिए सबसे पहले इस एडवेंचर पार्टी का दो फाइटर्स इस गोलेम के ऊपर डायरेक्ट अटैक करता है। अब इन सारे अटैक्स के बाद भी ये गोलेम को ज्यादा कोई खरोच नहीं पहुंचता, इसी वजह से ये गोलेम बाकी सारे मेंबर्स के ऊपर खुद के स्ट्रॉन्ग पंचेस से अटैक करता है। बट पार्टी के बाकी मेंबर्स को प्रोटेक्ट करने का जिम्मेदारी था रूट का, इसी वजह से वो खुद के बहुत ही ज्यादा हेवी शील्ड को लेके उस गोलेम का हर एक अटैक को ब्लॉक करता है। एंड यहाँ पे वो बहुत ज्यादा एक यूजफुल एंड स्ट्रॉन्ग टैंक था। अभी थोड़ा सा सीन शिफ्ट होता है एंड हमें दिखाया जाता है लैबिरिंथ से बाहर एक हंटर गिल्ड में रूट खुद के बहन के बारे में सोच रहा था। अब रूट खुद के बहन को बहुत ज्यादा पसंद करता था ऐसे ब्रदर की तरह, एंड वो हमेशा खुद के बहन को प्रोटेक्ट करना चाहता था हर एक खतरों से। बट उसके बहन को एक बहुत ज्यादा डेडली बीमारी था, इसकी वजह से रूट को उस बीमारी का क्योर ढूंढने के लिए ये सब कुछ एडवेंचर काम करना पड़ता था। एंड आज अगर वो एक हायर लेवल एडवेंचर बन जाता तो, तो रूट के लिए उस क्योर को ढूंढना बहुत ज्यादा आसान हो जाता, बट अभी तक वो एक हायर लेवल एडवेंचर नहीं बना है। तभी उस पार्टी का मेंबर नीन रूट को इंटरप्ट करके वहाँ पे रूट का ध्यान उसके ऊपर ले आने का कोशिश करती है। अब नीन इस पार्टी का मेज था। अब नीन यहाँ पे बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाती है because root हमेशा एब्सेंट माइंडेड रहता है एंड खुद के सिस्टर के बारे में ही सोचता रहता है, इसी वजह से वो रूट को थोड़ा सा डांट लगाती है। अब नीन यहाँ पे गुस्से से रूट को पूछ लेती है कि वो तो ऑलरेडी खुद के सिस्टर को बहुत ज्यादा प्यार करता है, बट यहाँ पे क्या रूट थोड़ा सा कोई दूसरे दिक में भी खुद का ध्यान दे सकता है, जैसे रोमांटिक सिचुएशंस पे। अब ये सब कुछ सुन के रूट थोड़ा सा शर्मा जाती है। अब रूट ये सारे बातों को इग्नोर करने का कोशिश करता है एंड वो डायरेक्टली नीन को कह देता है कि यहाँ पे मैनी से मतलब उससे सिस्टर से ज्यादा क्यूट कोई भी नहीं है। बट यहाँ पे नीन ये सारे बातों के ऊपर बहुत ज्यादा सीरियस थी, इसीलिए वो रूट को समझाने लगती है। अब नीन एंड रूट यहाँ पे बात कर ही रहे थे, तभी रूट यहाँ पे कह देता है नीन को कि उसका ऑलरेडी इस पार्टी में परफॉर्मेंस बहुत ज्यादा खराब है एंड प्रीवियस जो डंजन में वो लोग गए थे वहां पे भी उसका परफॉर्मेंस इतना ज्यादा बुरा रहने की वजह से शायद से वो इस पार्टी को डिजर्व नहीं करता, वो हमेशा इस पार्टी को बहुत ज्यादा मुश्किल में भी डाल देता है। बट नीन ये सब कुछ सुन के बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाती है। वो यहाँ पे कहती है कि रूट को कि वो इस पार्टी का एक मेन टैंक है एंड यहाँ पे उसके स्किल्स के ऊपर उसका कंट्रोल नहीं रह सकता है, बट वो एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट मेंबर है इस पार्टी के लिए। अब वो दोनों यहाँ पे ये सब बातें कर ही रहे थे, तभी वहाँ पे एंट्री होता है इस पार्टी के कैप्टन का। अब ये जो गोल्डन हेयर लड़का है ये यहाँ पे आके रूट को welcome करता है। नीन भी जाके उस पार्टी का दो other members Lilia and Lily को ग्रीट करती है।
अब लिलिया एंड लिली इस पार्टी के जुड़वा बहने थे। अब यहाँ पे ये गोल्डन हेयर लड़का डायरेक्टली उन दोनों से इस पार्टी का नया मेंबर्स को इंट्रोड्यूस करवाता है एंड यहाँ पे वो और दो लड़कियों को खुद के पार्टी में ज्वाइन किया है। अब ये देख के नींद थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाती है। वो यहाँ पे खुद के कैप्टन को पूछ लेते हैं कि उसको क्या रूल्स पता नहीं है, बट एक पार्टी में तो सिर्फ और सिर्फ छह मेंबर्स ही रह सकते हैं एंड उन लोगों को मिला के तो सात हो रहा है। अब ये सुन के यहाँ पे कैप्टन नींद को कहती है कि ऑफ कोर्स यहाँ पे एक मेंबर को उनके पार्टी को छोड़ के जाना पड़ेगा। एंड सारा का सारा परफॉर्मेंस देखते हुए यहाँ पे रूट का परफॉर्मेंस सबसे ज्यादा बुरा है। वो एज ए टैंक उतना ज्यादा हेल्पफुल नहीं है पार्टी के लिए। इसी वजह से आज से कैप्टन ने ये डिसाइड किया है कि वो रूट को इस पार्टी से निकाल रहा है। ये सुन के नींद थोड़ा सा गुस्सा हो जाती है। वो यहाँ पे कहती है कि रूट तो ऑलरेडी यहाँ पे टैंक का हर एक जॉब कर रहा है, बट तभी यहाँ पे कैप्टन भी कहता है कि रूट हर एक जॉब ठीक से नहीं कर पा रहा है because उसको खुद के हर एक स्किल्स के बारे में ठीक से पता ही नहीं है। इसी वजह से बीच बीच पे ऐसा भी सिचुएशन आया है जहाँ पे रूट बाकी सारे टीममेट्स का शील्ड को एब्जॉर्ब कर लेता था एंड यहाँ पे बहुत सारे हिट्स लेने की वजह से रूट भी बहुत ज्यादा कमजोर हो जाता था एंड इस वजह से हर एक पार्टी मेंबर्स यहाँ पे लैबिरिंथ में मॉन्स्टर के फाइट के टाइम पे वर्नरेबल पोजीशन में फंस जाते थे। इसी वजह से कैप्टन ने आज डिसाइड किया है यहाँ पे रूट को इस पार्टी से निकाल देने का। यहाँ पे कैप्टन हर एक लोगों के सामने रूट को बहुत ज्यादा बड़ा बुला बोलता है। यहाँ पे रूट को इस पार्टी को छोड़ने के लिए भी कह देता है। अब रूट यहाँ पे कुछ भी नहीं कर सकता था because उसे भी पता था कि यहाँ पे उसके स्किल्स की वजह से आज उसके पार्टी को बहुत ज्यादा प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा है। सो इसी वजह से वो भी डिसाइड करता है यहाँ पे इस पार्टी को छोड़ देने का एंड वो वहां से चले जाने लगता है। बट तभी यहाँ पे कैप्टन रूट को रोक के उसके पास से उसका जो स्वॉर्ड है वो भी ले लेता है एज ए रैंसम के हिसाब से, because last red के टाइम पे उनके पार्टी को कोई भी प्रॉफिट नहीं हुआ था इसी वजह से। एंड वो स्वॉर्ड लेने के बाद वो एंड उनके अदर ग्रुप मेंबर्स भी वहां से चले जाते हैं। अब लिलिया एंड लिली भी यहाँ पे खुद के कैप्टन के ये डिसीजन से बहुत ज्यादा दुखी थी, बट यहाँ पे वो रूट को बेस्ट ऑफ लक कहते कि वो दोनों भी वहां से चले जाते हैं। तभी नीन यहाँ पे बहुत ज्यादा दुखी हो जाती है। वो यहाँ पे रूट को कहने लगते हैं कि यहाँ पे क्या उन लोगों का अलविदा कहने का टाइम आ चुका है, अब वो लोग फिर से कभी नहीं मिलेंगे। तभी यहाँ पे रूट नीन को कहता है कि ऑफ कोर्स वो लोग बाद वाले टाइम पे जरूर से मिलेंगे, बट अभी के लिए वो इस एडवेंचर जॉब से थोड़ा सा रिटायर लेना चाहता है एंड खुद के सिस्टर से जाके मिलना चाहता है। इसी वजह से आज वो खुद के विलेज में वापस जाएगा। अब ये सुन के नीन भी थोड़ा सा दुखी हो जाती है, बट वो दोनों प्रॉमिस करते हैं एक दूसरे के साथ कि फ्यूचर में वो लोग जरूर मिलेंगे एंड ये कहते हुए वो दोनों खुद के रास्ते पे चले जाते हैं। अब रूट को ये पार्टी छोड़ने की वजह से उसके पास ना था कोई पैसा, ना था कोई रहने का जगह एंड वो ये भी नहीं समझ पा रहा था कि वो कैसे खुद के विलेज में वापस जाएगा because उसके पास तो कोई पैसा ही नहीं है। तभी वो इस टाउन के सेंटर में बैठ के थोड़ा सा ये सारे के सारे सिचुएशंस के बारे में सोचने लगता है। तभी एक एडवेंचर ग्रुप के सामने ही बातें करता है कि कैसे अभी वो लोग एक दूसरे शहर पे जा रहे हैं एंड इसी वजह से रास्ते पे जाने वाले हर एक मॉन्स्टर्स एंड बैंडिट से उनको फाइट करना पड़ेगा एंड उनको यहाँ पे एक जॉब है कि वो लोग जिस कार्ट पे जाएंगे उस कार्ट में एक मर्चेंट भी जाने वाला है एंड उनको उस मर्चेंट को प्रोटेक्ट करना पड़ेगा। अब रूड यहाँ पे ये बातें सुन के बहुत ज्यादा खुश हो जाता है एंड वो वहाँ पे उन सारे यंग एडवेंचर्स को जाके पूछ रहे थे क्या वो भी इस पार्टी में ज्वाइन हो सकता है। अब रूट को देख के वो सारे एडवेंचर्स वहाँ पे पूछने लगते हैं कि यहाँ पे उसका लेवल क्या है। अब रूट को पता था कि यहाँ पे उसका लेवल शायद से एफ़ रैंक के आसपास है, because उसका स्किल्स के बारे में भी अभी तक उसको नहीं पता है। बट तभी उन यंग एडवेंचरर्स में से एक को रूट का शकल बहुत ज्यादा जाना पहचाना लगता है एंड वो तभी याद कर पाता है कि रूट एक टैंक है एंड वो प्रीवियस में इस टाउन का जो हीरो था उसके पार्टी के साथ काम कर चुका है। इसी वजह से वो तीनों भी यहाँ पे बहुत ज्यादा खुश हो जाते हैं रूट को देख के एंड वो एग्री हो जाते हैं रूट के साथ ये सफर करने के लिए। ऑफकोर्स वो लोग यहाँ पे सोच रहे थे कि रूट एक बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस एडवेंचरर है, बट यहाँ पे रूट कोशिश करता है इन लोगों के कंफ्यूजन को दूर करने का, बट यहाँ पे उसको वो तीनों एडवेंचरर टाइम ही नहीं देते। तभी यहाँ पे वो ओल्ड कार्ट ओनर भी आ जाता है एंड इसी मर्चेंट को इन सबको प्रोटेक्ट करना है। तभी वो सब उस कार्ट के ऊपर बैठ के खुद के डेस्टिनेशन की तरफ चले जाने लगते हैं। जाने से पहले रूट को थोड़ा सा गिल्ट महसूस होता है because यहाँ पे उसने इन सारे एडवेंचरर्स को खुद के असली रैंक के बारे में नहीं बताया था एंड उसे ऐसा लग रहा था कि शायद से वो इन सबको ट्रिक कर रहा है। अब इस जर्नी के टाइम पे वो लोग बहुत ज्यादा मजे करते हैं, रेस्ट लेते हैं एंड बीच बीच पे कहीं कहीं पे कैंप करके वो लोग खुद का खाना पीना एंड बाकी सारे चीजें भी करते हैं। अब ऐसे ही करते करते दूसरे दिन पे जब ये लोग रात के टाइम पे एक डेंस फॉरेस्ट के सामने से गुजर रहे थे, तभी रूड यहाँ पे उस मर्चेंट को बहुत ज्यादा केयरफुली खुद के इस कार्ट को चलाने के लिए कहता है। वो यहाँ पे उस मर्चेंट को कह देता है कि कुछ भी हो जाए बट उसको इस कार्ट को नहीं रोकना है because इस वाले फॉरेस्ट के अंदर बहुत सारे डेंजरस बैंडेट्स भी रह सकते हैं। तभी वो मर्चेंट भी यहाँ पे रूट को पूछ लेता है कि क्या वो लोग यहाँ पे रेस्ट नहीं लेंगे। तभी रूट भी कह देता है कि वो लोग ऑलरेडी कोरस शहर से बहुत ज्यादा पास में है, इसी वजह से अभी के लिए उनको यहाँ पे नहीं रुकना चाहिए एंड उनको उसको अभी इस एरिया से बहुत ज्यादा बुरा फीलिंग भी आ रहा है एंड वो लोग जितना ज्यादा जल्दी इस फॉरेस्ट को पार करके कोरस शहर पे पहुंचेंगे उतना ही उनके लिए अच्छा है। तभी वो लोग थोड़ा सा और आगे जाते हैं, अचानक से उन सबको एक लड़की का हेल्प का आवाज सुनाई देता है। तभी रूड यहाँ पे उस मर्चेंट को इस कार्ट को थोड़ी देर के लिए रोकने के लिए कहता है। अब यहाँ पे बहुत ज्यादा फॉग था, इसी वजह से वो लोग सामने ठीक से नहीं देख पा रहे थे। अब उस फॉग के अंदर से अचानक से एक लड़की आता है एंड वो लड़की बहुत ज्यादा बुरा हालत में था। अब रूड उस लड़की को देख के थोड़ा सा हैरान हो जाता है। वो उस कार्ट से नीचे उतर के उस लड़की को देख के कहता है कि क्या वो ठीक है, क्या वो यहाँ पे रास्ता भूल गया है। तभी अचानक से एक बहुत बड़ा विंड वहाँ पे फ्लो होता है, जिसकी वजह से रूट को उस लड़की का चेस्ट में एक स्टोन दिखाई देता है एंड यहाँ पे रूट समझ पाता है कि ये जो लड़की है ये एक टाइप का होमंकुलाई है। अब रूट यहाँ पे थोड़ी देर और तक इस लड़की के साथ बात कर पाता एंड इस लड़की के बारे में जान पाता, उससे पहले ही अचानक से उस फॉरेस्ट से एक बहुत बड़ा ग्रीन कलर का स्नेक बाहर निकल आता है। अब ये स्नेक था द फॉरेस्ट स्नेक. तभी रूड यहाँ पे उस स्नेक को देखते ही उस लड़की को इस एरिया से भाग जाने के लिए कहती है एंड यहाँ पे वो खुद स्नेक के साथ फाइट करने के लिए खड़ा हो जाता है। अभी वो खुद के शील्ड को प्रिपेयर करता है स्नेक के हर एक वार से खुद के पार्टी मेंबर एंड खुद को बचाने के लिए। अभी ये स्नेक खुद के वेनम से भी अटैक करता है बट रूट के ऊपर उन सारे वेनम का कोई भी असर नहीं होता। एंड यहाँ पे रूट खुद के स्किल को एक्टिवेट करके इस स्नेक का ध्यान खुद की तरफ़ कर लेता है। इसकी वजह से ये स्नेक का हर एक अटैक रूट की तरफ़ ही कर रहा था। एंड रूट के सेल्फ हीलिंग की वजह से उसे ज़्यादा कोई खरोच भी नहीं आता। तभी वो खुद के पार्टी मेंबर को यहाँ पे ऑर्डर देता है सिक्वेंशियली स्नेक के ऊपर संभाल के अटैक करने के लिए। एंड उसका पार्टी मेंबर भी यहाँ पे रूट का बात मानते हुए उस स्नेक के ऊपर अटैक कर देता है। ऑफकोर्स ये लोग एक इनएक्सपीरियंस एडवेंचर है, इसी वजह से ये लोग स्नेक के ऊपर अटैक तो करते हैं बट ये अटैक प्रॉपरली हिट नहीं करता स्नेक के ऊपर। इसी वजह से स्नेक उनके ऊपर काउंटर अटैक करके सबको बहुत ज़्यादा इंजर्ड कर देता है। एंड यहाँ पे रूट भी थोड़ा सा इंजर्ड हो जाता है एंड दूर जाके गिर जाता है। तभी ये स्नेक बाकी सबके ऊपर अटैक कर पाता, उससे पहले रूट फिर से खड़ा होके खुद के शील्ड के पावर को एक्टिवेट करता है एंड फिर से इस स्नेक के हर एक अटैक को के ऊपर ले लेता है। तभी रूट खुद के पार्टी मेंबर्स को कहने लगता है कि उसके पास ना है कोई स्वॉर्ड एंड ना है कोई वेपन्स, इसी वजह से वो इस स्नेक के साथ डायरेक्टली फाइट नहीं कर सकता, बट वो स्नेक का हर एक ब्लो को एब्जॉर्ब ज़रूर करेगा। इस स्नेक को मारने के लिए उसे खुद की पार्टी मेंबर्स की ज़रूरत है। एंड ये सारे बातें सुन के वो तीनों एमेच्योर एडवेंचरर भी यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा स्किलफुली खुद के पावर को सिक्वेंशियली यूज़ करके स्नेक के ऊपर बहुत ज़्यादा पावरफुल अटैक करता है, जिसकी वजह से ये स्नेक वहीं पे मारा जाता है। एंड इस स्नेक को डिफीट करने के बाद सारे के सारे लोग बहुत ज़्यादा खुश हो गए थे। तभी यहाँ पे रूट जाता है उस लड़की के पास। यहाँ पे रूट उस लड़की को पूछते है क्या उसका कोई घर है या फिर वो कहीं पे रहता है, तो ये लड़की यहाँ पे कह देती है कि नहीं, उसके पास कोई भी घर नहीं है एंड वो उसको नहीं पता कि वो अभी कहाँ पे है। तो अभी रूट यहाँ पे इस लड़की को ऑफ़र करती है क्या वो रूट के साथ उसके विलेज में जाना चाहती है। अब ये लड़की तो थोड़ा सा हेजिटेट फील करती है सबसे पहले, बट फिर रूट जब उसे इंसिस्ट करता है कि यहाँ पे कुछ भी डरने का बात नहीं है, तब वो लड़की यहाँ पे मान जाती है रूट के इस ऑफ़र को। तभी यहाँ पे वो मर्चेंट भी आके इस लड़की को एक ड्रेस देता है जिससे ये लड़की यहाँ पे खुद के बॉडी को कवर कर सके। एंड अभी के लिए ये लड़की जो पहना हुआ था उसका हालत भी बहुत ज़्यादा खराब था। अब ये ड्रेस मिलके वो लड़की भी यहाँ पे उस मर्चेंट को शुक्रिया अदा करती है। अब यहाँ पे ऐसे ही जर्नी करते करते सुबह हो जाता है एंड वो पार्टी यहाँ पे कुरुस शहर तक पहुँच जाता है। अब इस शहर में पहुँचने के बाद रूड एंड वो लड़की इन सबको अलविदा कह के वहाँ से चले जाने लगता है। एंड यहाँ पे रूड उन सबको thank you भी कहता है उसे इस जर्नी पे शामिल करने के लिए। तभी वो तीनों एमेचर एडवेंचरर यहाँ पे आके रूड को पूछ लेता है कि क्या वो उनके पार्टी में ज्वाइन होना चाहता है, because rude एक बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस एडवेंचरर है एंड उनको इस जैसे एक एक्सपीरियंस एडवेंचरर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है उनके पार्टी में। तभी रूड उनको समझाता है कि वो एक एफ लेवल टैंक है, इसी वजह से वो उनके पार्टी में ज्वाइन नहीं हो सकता एंड उसके साथ साथ उसे अभी खुद के सिस्टर से मिलने के लिए खुद के विलेज में भी जाना पड़ेगा। एंड यहाँ पे ये जो लड़की है ये एक होमंकुलाई है, ये भी रूड उनके सामने रिवील कर देता है। अब ये सुन के वो तीनों ही खुद के मन में सोचने लगते कि होमंकुलाई तो बहुत ज्यादा डेंजरस होता है। तभी वो रूट को यहाँ पे इस लड़की से सावधान रहने के लिए कहता है। ये सब कुछ सुन के रूट तो थोड़ा सा यहाँ पे गुस्सा हो जाता है। वो यहाँ पे रूडली नहीं बट बहुत ज्यादा शांति से ही उन तीनों को समझाता है कि यहाँ पे उन लोगों का जर्नी पाथ अलग है, इसी वजह से रूड उनके साथ शामिल नहीं हो सकता। सो यहाँ पे उन लोगों को अलविदा कहना पड़ेगा। अब ये सुन के वो तीनों भी यहाँ पे रूट को उसके काम के लिए thank you कहता है एंड वो लोग खुद के पाथ में चले जाते हैं। तभी रूड यहाँ पे चलते चलते उस लड़की के साथ बात करने का कोशिश करती है। अब वो लड़की भी यहाँ पे रूड को बहुत ज्यादा शुक्रिया अदा करती है उसके इस तरीके का जेनरस बिहेवियर के लिए। तभी रूड यहाँ पे खुद का इंट्रोडक्शन देता है इस लड़की के पास, तभी वो इस लड़की से उसका नाम पूछ लेती है। अब ये लड़की यहाँ पे कहती है कि उसके पास कोई भी नाम नहीं है एंड वो यहाँ पे थोड़ा सा दुखी हो जाती है। अब रूट के लिए इस लड़की को विदाउट एनी नेम से पुकारना तो बहुत ज्यादा मुश्किल होगा, इसी वजह से रूड यहाँ पे इंसिस्ट करता है इस लड़की को एक नाम देने के लिए। रूड यहाँ पे इस लड़की को लूना नाम देती है। अब ये सुन के लड़की भी थोड़ा सा पहले चुपचाप हो जाती है, बट जब यहाँ पे रूट पूछ लेता है कि क्या उसे ये नाम पसंद नहीं है, तभी ये लड़की खुश होते हुए कहती है कि वो यहाँ पे बहुत ज़्यादा खुश है एंड उसे ये नाम बहुत ज़्यादा पसंद है एंड तभी से इस लड़की का नाम लूना हो जाता है। अब रूड एंड लूना यहाँ पे एक फॉरेस्ट के अंदर रेस्ट लेने के लिए कैंप सेट करता है। यहाँ पे वो दोनों खुद के डिनर को करके बैठे हुए थे। तभी रूड लूना को कहता है कि उसे थोड़ा सा यहाँ पे काम है, वो अभी थोड़ा सा पास वाले एरिया पे जा रहा है। अब यहाँ पे रूड खुद का काम करने के लिए पास वाले एरिया पे जाता, उसी टाइम पे अचानक से लूना के ऊपर कुछ वुल्फ्स अटैक कर देता है। अब लूना यहाँ पे इन सारे वुल्फ्स को पास रखे हुए एक नाइफ के हेल्प से बहुत ही ज्यादा आसानी से मार देती है। ये देख के तो रूड भी थोड़ा सा शॉक हो जाता है, बट वो यहाँ पे समझ पाता है कि लूना एक इलीगल होमुंकुलाई एक्सपेरिमेंट है जो शायद से एक एक्सपेरिमेंट के दौरान भाग चुकी है। अब लूना का ऐसा फाइटिंग स्टाइल देख के रूड यहाँ पे लूना से पूछ लेती है कि क्या वो उस फॉरेस्ट में उतने बड़े स्नेक को मार नहीं सकता था, because उसके फाइटिंग स्टाइल को देख के तो यही लगता है कि वो बहुत ही ज्यादा आसानी से उस स्नेक को भी मार पाता उस टाइम पे। तभी लूना यहाँ पे रूड को कहती है कि वो एक फाइटर नहीं है, इसी वजह से वो हैंड टू हैंड कॉम्बैट में बहुत ज्यादा बुरा है। वो एक मैजिशियन है एंड एक सपोर्टर है एंड उसके पास कोई सिंगल मेले स्किल भी नहीं है। अब ये सुन के रूड थोड़ा सा हैरान हो जाता है। तभी वो लूना से पूछ लेता है कि उसके पास कौन कौन सा स्किल है। अब लूना यहाँ पे कहती है कि उसके पास एनहांसमेंट स्किल है, सपोर्ट स्किल है एंड आइडेंटिफाई स्किल है। अब ये आइडेंटिफाई स्किल को सुन के रूट पहले तो थोड़ा सा नॉर्मल रिएक्शन देता है, बट बाद में थोड़ा सा सोचने के बाद वो बहुत ज्यादा हैरान हो जाता है, because identify skill एक बहुत ज्यादा रेयर स्किल है एंड अभी के टाइम पे इस पूरे के पूरे किंगडम में शायद से लूना ही एक ऐसा पर्सन है जो इस स्किल को जानती है। तभी यहाँ पे रूट लूना को रिक्वेस्ट करता है उसके स्किल को आइडेंटिफाई करने के लिए। अब लूना तो यहाँ पे रूट का बात मान लेती है। तभी वो खुद के आइडेंटिफाई स्किल को एक्टिवेट करके रूट के हर एक स्किल के बारे में जाने का कोशिश करती है। तभी यहाँ पे लूना बताती है कि रूट के पास टोटल चार स्किल्स है। पहला है प्रोवोक। इस एबिलिटी को यूज करके रूट खुद के एनिमी को खुद की तरफ अट्रैक्ट कर सकता है, यानी कि प्रोवोक कर सकता है। अब नेक्स्ट स्किल है हेल्दी बॉडी। इस स्किल की वजह से रूट का body most of the poison and physical attack से इम्यून है। यहाँ पे रूट का बॉडी इतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग भी है। अब ये दोनों स्किल के बारे में रूट को पहले से ही पता था। वो यहाँ पे खुद के बाकी दो स्किल्स के बारे में जानने का कोशिश करता है एंड जाने के लिए एक्साइटमेंट भी होता है। अब रूट का जो नेक्स्ट स्किल था वो था लाइफ कन्वर्शन। अब ये जो स्किल है ये रूट को बहुत ज्यादा हेल्प करता है। अगर रूट के ऊपर कोई भी अटैक होता है तो रूट स्किल के वजह से उस अटैक को खुद के के हेल्प से एब्जॉर्ब करके खुद के स्ट्रेंथ में कन्वर्ट कर लेता है। अब यहाँ पे रूट को इस स्किल के बारे में पता नहीं था, इसी वजह से वो इस स्किल को ठीक तरीके से यूज भी नहीं कर पाता था। एंड इस वर्ल्ड पे कुछ ऐसे स्किल्स भी हैं, अगर कोई ह्यूमन उसको अंडरस्टैंड नहीं कर पाता है तो वो उस स्किल को कभी भी यूज भी नहीं कर पाएगा। अब यहाँ पे जो रूट का आखिरी स्किल था वो था शील्ड सैक्रिफाइस। अब इस स्किल की वजह से रूट खुद के एलाइज के उस शील्ड को एब्जॉर्ब कर लेता था जो शील्ड उसके एलाइज ने अटैक एब्जॉर्ब करने के टाइम पे गवाया था, एंड उसके बाद उस शील्ड को ही वो कन्वर्ट करके फिर से खुद के एलाइज एंड खुद के अंदर डिस्ट्रीब्यूट कर देता था, जिसकी वजह से उसका एलाई एंड उसका शील्ड बहुत ज्यादा इंक्रीज हो जाता था। अब खुद का ये सारा एबिलिटीज को देखने के बाद रूड यहाँ पे समझ पाता है कि उसके पास इतना ज्यादा अंडरस्टैंडिंग ना होने की वजह से वो इन सारे स्किल्स को ठीक तरीके से यूटिलाइज नहीं कर पाता था। इसी वजह से उसे लगता था कि वो एक यूजलेस एडवेंचरर है। बट आज जब उसे पता चल गया है कि उसका स्किल यूजलेस नहीं है तो अभी वो फिर से खुद के एडवेंचर जॉब में वापस जा सकता है एंड मॉन्स्टर हंट कर सकता है। यहाँ पे रूट के पास एक अलग ही कॉन्फिडेंस आ गया था ये सब कुछ सुन के। तभी वो यहाँ पे लूना को भी thanks कहती है because आज उसके वजह से ही रूट को खुद के हर एक स्किल्स के बारे में पता चला था। तभी हम लोग देख पाते हैं कि दूसरे दिन लूना एंड रूड उस फॉरेस्ट से चलते चलते खुद के विलेज में पहुंच जाता है एंड यहाँ से उस विलेज का नजारा बहुत ज्यादा ब्यूटीफुल था। सो आज के इस वाले एक्सप्लेनेशन का एंड मैं यहीं पे करने वाला हूँ। I hope आप लोगों को ये एक्सप्लेनेशन वीडियो अच्छा लगा। बाद वाले टाइम पे अगर इसी तरीके से आपको नए नए एनिमेस एंड मानवास का एक्सप्लेनेशन सुनना है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दीजिए जिससे मैं आप लोगों के लिए नए नए वीडियोस को ले आ पाऊँ। सो आप लोगों से फिर से मुलाकात होगी। Thank you for watching, thank you for listening, see you soon in the next video. Good bye.